अलो गाइस केके कुलदीप कुमार के चैनल से मध्यन से बोल रहे हैं और हम आपको आज नवे लोकीशन की तरफ लेके चलते हैं जहाँ पर यहाँ पर भुट भब लोकीशन है आप देख सकते हैं यहाँ पर सुन्दर सुन्दर दिरिस है और सुन्दर सी यहाँ पर लोकीशन ह लेके चलते हैं जहां पर यह आप देख सकते हैं कि पवण पुत्र हरुमान भाला जी महाराज बजजनांग बली ये उनकी प्रतिमा है कि जो आप देख सकते हैं और भब मूर्ति है उनकी और बजंग बली के बल से तवाप बहुत भली भाती परचित हैं कि जो उनके नाम से बहुत मशूर हैं और ये हमारे श्रीक गनेश जी भगवान है कि जो इनके बगार कोई सुभ काम हो नहीं सकता इनका अपने जगा अस्थान पर बहुत मानना हैं को कि बहुत आस्था है लोगों के प्रति और ये का मंदिर है कि जो यहां पर बहुत अच्छे लोकिशन में बनाई गई हैं और ये मरारा दिवी का मंदिर है कि जो मरारा दिवी का मंदिर अपने नाम में ही बहुत प्रसिद्ध है कि जो यहां पर इनकी आस्था बहुत और ये माना जाता है कि सच्चे मन से कोई अगर जो इनकी अराधना करता है तो उनको जरूर ये फैदा मिलता है उनको और उनकी मनों कामना पूरी होती है ये माता बैशनु देवी है कि जो बैशनु देवी माता के नाम से प्रसिद्ध है और ये मरारा देवी का मंदिर है कि जो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मरारा देवी का ये मंदिर है और यहां का ये मानना है कि कोई प्रति दिन नेम करके एक महीना अगर जो यहां पर जल चड़ाए उनकी आँखों की रोस्नी आ जाती है और इसके बारे में कहते हैं कि प्रति दिन नेम से भक्ती से सच्चे मन से अगर जो कोई इसकी पूझा अरादना करे और यहां का एक तब तलाब है जो यहां पर आके उस तलाब कर जल अगर जो आँखों में पूरा एक महीना लगाता है तो इसकी आँखों की रोस्नी बहुत प्रति से आजाती है वो अच्छे तरह से आजाती है इसलिए इसको मरारा मैया भी कहा जाता है और मरारा देवी भी कहा जाता है इस नाम से प्रसिद्ध हैं और हम आपको उस तलाब की तरफ लेके चलते हैं जहां पर की मरारा देवी का मैया का तलाब दिखाते हैं बहुत अ लोकिशन में यहाँ पर एक हैंड पम्प भी है जहाँ पर लोग आते हैं सुध्धी करते हैं अपने हाप को हाथ पैड धुलते हैं यहाँ पर और फिर मंदिर की तरफ जाते हैं और आपको आगे की यो ले चलते हैं कि जो आप देख सकते हैं अच्छा दिरिस भबी दिरिस यहां पर है मरारा देवी मिया का और इसके बारे में हम आपको आगे बताते हैं यहां पर बताया जाता है कि यहां पर इस तलाब से गंगा जल लेकर अपनी आखों में लगाएं तो उनने का मतलब उनकी रोष्टनी भी आ जाती है और यह बहुत प्रसिद्ध है यह मरादेवी मैया का तलाब है अब गर्मी की वज़ा से पानी सुख गया है नहीं तो यहां पर यह पूरा हरा भरा रहता है और इस के बारे में हम आपको जादा ना बताते हुए केके कुलदीप कुमार की चैनल के मध्यान से बोल रहे हैं हो और आप लाइप करें सुस्क्राइब करें शेर करें हमारा छोटा भाई बहुत महनत से वीडियो बनाता है आप लाइप सुस्क्राइब करना मत भूलें प्लीज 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 और आप हमारा सहयोग दें और धन्याबाद